एक बार गौतम बुद्ध बैसाली नंगरी में धन प्रचार के लिए जा रहे थे। उस बालिका को अपने पास बुलाया और कहा कि वह उनके लिए कुएं से पानी निकाले, स्वैम भी पिए और उन्हें भी बिलाए। इतनी देर में सैनिक भी वहाँ पहुच गए। बुद्ध ने उन सैनिकों को हाथ के संकेत से रुकने को कहा। उनकी बात पर वह कन्या कुछ जेबती हुई बोली, महराज मैं एक अच्छूत कन्या हूँ, मेरे कुएं से पानी निकालने पर जल्दोसित हो जाएगा। बुद्ध ने उससे फिर कहा, पुत्री बहुत जोर की प्यास लगी है, पहले तुम पानी पिलाओ। इतने में बैसाली के राजा भी वहाँ आ पह दिया। बुद्ध ने एक बार फिर बालिका से अपनी बात दोराई। इस बार बालिका ने साहस बटोर कर कुएं से पानी निकाल कर स्वैम भी पिया और गौतम बुद्ध को भी पिलाया। पानी पीनी के बाद बुद्ध ने बालिका से भैका कार्ण पूछा। कन्या ने बताया मुझे सैयोग से राजा के दरबार में गाने का आउसर मिला था राजा ने मेरा गीत सुन मुझे अपने गले की माला पुरसकार में दी लेकिन उन्हें किसी ने बताया कि मैं एक अचूत कन्या हूँ यह जानते ही उन्होंने अपने सेनिकों को मुझे कैट खाने में डाल देने का अदेश दिया मैं किसी तरह उनसे बचकर यहां तक पहुँची थी कि आप मिल गए इस पर बुध्ध ने कहा सुनो राजन मैं चाहता हूँ कि आप मेरी इस बात को हमेशा याद रखे कि किसी भी इंसान की पहचान उसके धर्मिय जाती से नहीं बलकि उसके गुणों और कर्मों से होती है जिस बालिका के मधूर कंट से निकले गीत का आपने आनंद उठाया उसे पुरुसकार दिया जिसके कार इतने अच्छे हैं वह अच्छूत हो ही नहीं सकती यहाँ पर नीची सोज और छोटे कारे गर के अच्छूत होने का परिचय तो आपने दिया है इसलिए मेरी नजरों में यह कन्या नहीं बलकि आप अच्छूत हैं बैसाली नरेस बुद्धि के सामने सरमिंदा होने के अलाबा और कर भी क्या सकते थे उन्होंने बुद्धि से छमा मांगी और वहां से चले गए तो दोस्तों इस कहानी की सिक्छ यही है कि कोई भी इंसान अपने कारियों और विचारों से बड़ा बनता है अपने धर में अजाती से नहीं ऐसे ही और विडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स विडियो में